हेलो बच्चों, नमस्कार, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आप सभी का Rojgar with Ankit चैनल पर। तो क्या हाल है भाई सभी के, जुड़ेंगे और आज हम एक नया चैप्टर टाइम एंड वर्क शुरू करने वाले हैं। बच्चे बड़ा आसान टॉपिक है, मतलब इसमें ना कुछ अलग से कुछ ज़्यादा पढ़ना आपको होता है नहीं। अ, बहुत सारी चीज़ें आपको पहले पढ़ाई जा चुकी होती हैं, जैसे आपको एलसीएम एचसीएफ, भाई एलसीएम का सबसे ज़्यादा यूज़ है यहाँ पर, सबसे ज़्यादा यूज़ टाइम एंड वर्क में अगर मैं कहूँ तो एलसीएम का है। एलसीएम आपको आता है निकालना तो ये मान लो साठ परसेंट टाइम एंड वर्क आप पढ़ चुके हो, ऑलरेडी पढ़ चुके हो आप, अगर आपसे एलसीएम निकालना आता है तो ठीक है। तो बाकी छोटे-छोटे दो तीन कॉन्सेप्ट है वो मैं आपको बताऊंगा और फिर हम टाइम एंड वर्क की शुरुआत करते हैं। तो कैसे आप सभी लोग एक बार जुड़ेंगे। आर एस अग्रवाल के क्वेश्चन नहीं बन रहे बच्चे, बिल्कुल आर एस अग्रवाल के क्वेश्चन बन जाएंगे भाई। मैंने, अ, जो आपका क्वेश्चन बने थे आर एस अग्रवाल से उठाए थे मैंने चार पांच क्वेश्चन, एक दो तीन चार क्वेश्चन जो भी होंगे मैं वो, अ, ऐड कर लूंगा कल वाली क्लास में ना। वैसे हो जाएंगे अगर आप थोड़ी कोशिश करेंगे तो, क्योंकि दो ही तरह के क्वेश्चन बनते हैं, एक तो लाभ और उस पर आपके क्या कहते हैं टाइम और उस पर, और एक बनता है उसका एक्टिव पार्टनर का कि बीस परसेंट सैलरी लेता है, बाकी तो और कुछ उसमें ज़्यादा है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर टाइम एंड वर्क है बच्चे, आज हम शुरुआत करते हैं टाइम एंड वर्क की। बहुत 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 बेसिक सी चीज मैं आपको बताऊंगा कि टाइम एंड वर्क में कितना बेसिक हम जा सकते हैं, उतने बेसिक से शुरुआत करते हैं भाई। टाइम एंड वर्क की अगर मैं बात करूं तो चैप्टर का नाम हिंदी में बोला जाता है समय तथा कार्य। समय तथा कार्य, हिंदी में इसको बोला जाता है समय तथा कार्य। अब इसमें बड़ा फेमस सी चीजें हैं, दो तीन चार जो भी हैं। शुरुआत में मैं एलसीएम एलसीएम लेकर लेना आपको सिखा दूं ना, आपसे मैं पूछता हूं, इसमें बड़ा फेमस सी चीज है जो आपको सीखनी होती है और जो आपको पता भी होनी चाहिए बच्चे, जिसका मैं नाम लेता हूं एफिशिएंसी। एफिशिएंसी बड़ा फेमस है और लास्ट तक काम आएगा। टाइम एंड वर्क का जिक्र जहां भी होगा एफिशिएंसी उसके साथ होगा। एफिशिएंसी, एफिशिएंसी यानी कि क्षमता जिसको हम बोलते हैं। अब क्षमता का मीनिंग क्या होता है कोई मुझे बता सकता है? आप मुझे एक बात बताओ, अगर मैं आपसे कहूं कि आपको, अगर मैं आपसे पूछूं कि आप एक घंटे में कितनी रोटी खा सकते हो, आप एक घंटे में कितनी रोटी खा सकते हो, तो आपका आंसर क्या होगा? आप कहोगे सर जी एक घंटे में मैं, मैं, मैं खा सकता हूं बीस रोटी, इतनी तो खुराक आपकी होगी ना। आप कहोगे सर जी एक घंटे में बीस रोटी मैं खा सकता हूं। कोई कहेगा सर जी मैं एक घंटे में पच्चीस रोटी खा सकता हूं, कोई कहेगा सर जी मैं एक घंटे में पंद्रह रोटी खा सकता हूं। तो वो जो एक पर्टिकुलर टाइम में किया गया काम है ना, वही होती है क्षमता। भाई अगर मैं, होता है ना कि भाई कितनी क्षमता है तेरी, तो आप कहोगे मेरी बीस रोटी की क्षमता है। मैं आपसे कहूं कि आप एक दिन में कितनी रोटी खा लोगे, तो आप कहोगे कि सर एक दिन में ना मैं, मैं अस्सी रोटी खा जाऊंगा।
तो आप, आप में से दूसरा कहेगा एक दिन में मैं पिचानवे रोटी खा जाऊंगा। तो वो एक दिन यानी कि किसी पर्टिकुलर टाइम में किया गया कार्य ही उसकी क्षमता होती है। अब क्षमता सेकंड की भी हो सकती है कि एक सेकंड में कितना काम कर रहा है, एक मिनट में कितना काम कर रहा है, एक घंटे में कितना काम कर रहा है और एक दिन में कितना काम कर रहा है। एफिशिएंसी ना ये हमारी बदलती रहती है समय के अनुसार, सवाल के अनुसार बदलती है। सवाल में अगर घंटे का जिक्र होगा तो एक घंटे में किया गया काम ही एफिशिएंसी होगा। अब आप मुझे एक बात बताओ भाई, आप में से एक बंदा ना एक घंटे में, एक घंटे में ना वो बीस रोटी खाता है, बीस रोटी खाता है। मैंने कहा एक घंटे में बीस रोटी खाता है। भाई मेरे पास है सौ रोटी, मेरे पास है सौ रोटी, तो आप मुझे बताओ कि सौ रोटी को खाने में कितना समय लगेगा? सौ रोटी को खाने में कितना समय लगेगा? तो आप कहेंगे कि सर एक घंटे में खाई गई है बीस रोटी, एक घंटे में बीस रोटी खाई गई है। मैंने कहा भाई अगर आप एक घंटे में बीस रोटी खाते हो ना, तो बताओ सौ रोटी खाने में कितना टाइम लगेगा आपको? तो आप कहोगे कि एक घंटे में बीस रोटी, यानी कि आपकी क्षमता है ये, आपकी एफिशिएंसी है ये, और आपको दिया गया काम है सौ रोटी का, तो कुल कार्य ये आपका कुल कार्य हो जाएगा। क्या हो जाएगा? कुल कार्य, यानी कि आपको करना कितना काम है, सौ रोटी खाने का। आपकी क्षमता कितनी है एक घंटे में बीस रोटी खाने की। मैंने आपसे कहा, मैंने आपसे कहा कितने घंटे में आप सौ रोटी खा जाओगे, कितने घंटे में आप सौ रोटी खा जाओगे, तो आपका आंसर क्या होगा? आप कहेंगे सर एक घंटे में बीस रोटी, तो भाई सौ रोटी खानी है, सौ को बीस से डिवाइड कर दो, एक घंटे में किया गया काम, आंसर आ जाएगा कितना? पांच घंटे। आप कहेंगे कि सर पांच घंटे लगेंगे सौ रोटी खाने में। कितने घंटे लगेंगे? पांच घंटे लगेंगे। तो आप बच्चे यहां से एक चीज समझे कि एक घंटा एक मिनट में किया गया काम, वो भी क्षमता होती है। तो अब थोड़ा सा इसके बारे में डेफिनेशन सी लिख लेते हैं, हल्की मोटी सी, ठीक है। तो क्षमता की क्या होती है कि एक निश्चित समय में किया गया काम। क्या होता है? एक निश्चित समय में, एक निश्चित समय में किया गया कार्य, किया गया कार्य क्या होता है? एक निश्चित समय में किया गया कार्य ही आपकी क्षमता, आपकी एफिशिएंसी होती है। बात क्लियर हुई है ना? तो अब जैसे वो भैया काम हो सकता है आपका एक मिनट का काम भी हो सकता है, एक मिनट में काम, एक मिनट में किया गया कार्य, ये भी हो सकता है।
एक मिनट में किया गया कार्य भी हो सकता है, एक घंटे में भी हो सकता है। अगर सवाल के अनुसार, मैंने कहा ना ये सब चीजें डिपेंड करती हैं सवाल के अनुसार, सवाल के अनुसार डिपेंड करती है। एक मिनट में किया गया कार्य भी क्षमता होगी, एक घंटे में किया गया कार्य भी क्षमता होगी, एक दिन में किया गया कार्य भी क्षमता होगी, एक दिन में किया गया कार्य भी क्षमता होगी। तो यह डिपेंड करता है सवाल के अनुसार। ओके, तो अब मैं आपसे पूछता हूं एक और बात, एक और बढ़िया सी बात पूछता हूं मैं आपसे। मैंने कहा कि भाई एक दिन में, मैंने कहा एक दिन में, हाँ मैंने कहा एक दिन में ना आप 20 सवाल निकाल सकते हो, आप एक दिन में 20 सवाल सॉल्व कर सकते हो, एक दिन में 20 सवाल सॉल्व कर सकते हो मैथ के। आपकी क्षमता है कि सर हम एक दिन में ना 20 सवाल ही सॉल्व कर पाएंगे मैथ्स के। तो आप मुझे बताइए कि आप 10 दिन में कितना काम कर दोगे, आप 10 दिन में कितना काम कर दोगे? अगर आपकी क्षमता है एक दिन का कि आप एक दिन में 20 सवाल मैथ के सॉल्व कर सकते हो, मेरा सवाल आपसे है कि आप 10 दिन में कितना काम कर दोगे या कितना सवाल सॉल्व कर दोगे? तो आप कहेंगे कि सर एक दिन में होते हैं 20 सवाल और भाई 10 दिन में पूछा तो 10 से गुणा कर देंगे, सर होंगे 200 सवाल। 10 दिन में कितने सवाल? 10 दिन में हो जाएंगे 200 सवाल। बात यहां पर क्लियर हुई? बिल्कुल क्लियर हुई आपको कि आपने किया क्या कि आपने सवाल यानी कि क्षमता को, जो एक दिन का काम था वो थी क्षमता, और क्षमता को आपने समय से गुणा कर दिया तो आपका टोटल वर्क आ गया, आपका टोटल वर्क आ गया। तो यहां से एक डेफिनेशन और निकल के आई, उसे बॉक्स में बंद करके लिखना कि बच्चे अगर मुझे कुल कार्य चाहिए, सवाल में ये चीज मैं आपको यूज कराऊंगा कि सवाल में अगर आपको चाहिए कुल कार्य, आपको चाहिए टोटल वर्क, तो टोटल वर्क का मतलब होता है कि क्षमता, क्षमता को, एफिशिएंसी को गुणा करते हैं, एफिशिएंसी को गुणा करते हैं कुल कार्य करने में लिया गया समय, कुल कार्य को करने में, कुल कार्य को करने में लिया गया समय, लिया गया समय, उससे गुणा कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा? हमें मिल जाएगा कुल कार्य। मैंने क्या किया कि बच्चे अगर मुझे टोटल वर्क चाहिए, अगर मुझे टोटल वर्क चाहिए तो मैं क्षमता को, मैं एफिशिएंसी को गुणा कर दूंगा कुल कार्य को करने में लिया गया समय से। बात आपकी क्लियर हुई? बिल्कुल क्लियर हुई कि सर अगर मुझे टोटल वर्क चाहिए, मुझे किसी बंदे की क्षमता दी हुई है और पूरा काम करने का समय दिया हुआ है, तो मैं क्षमता को उस समय से गुणा कर दूंगा तो मुझे टोटल वर्क मिल जाएगा।
भाई क्षमता यानी कि एक दिन का काम या एक घंटे का काम सवाल के हिसाब से, और उसे काम को पूरा करने में मान लो 20 दिन लगे तो मैं क्षमता को 20 दिन से गुणा कर दूंगा, टोटल काम मुझे मिल जाएगा, है ना, टोटल काम मुझे मिल जाएगा। चलिए जैसे अब थोड़ा सा चलते हैं अपने सवालों की तरफ, या फिर थोड़ा सा और समझते हैं इसके बारे में। इसको कर दे थोड़ा सा। जैसे मैं आपसे एक चीज बताऊं कि ए बंदा जो है, ए बंदा एक काम को, एक काम को उसकी एक काम को कितने दिन में कर सकता है? एक काम को 20 दिन में कर सकता है। एक काम को 20 दिन में कर सकता है। अब हमें नहीं पता ए की क्षमता कितनी है। मैंने आपसे कहा, मैंने आपसे कहा कि ए जो है वो पूरे काम को 20 दिन में खत्म कर देगा। मैंने कहा एक बंदा बी है बच्चे, वो उस काम को 30 दिन में खत्म कर देगा। कितने दिन में? 30 दिन में। एक बंदा किसी काम को 20 दिन में खत्म कर सकता है, दूसरा उसे 30 दिन में खत्म कर सकता है। मैंने आपसे कहा बताओ दोनों मिलकर कितने दिन में समाप्त करेंगे। मेरा सवाल आपसे है कि दोनों मिलकर कितने दिन में समाप्त करेंगे। बस आपको दो चीज दी हुई होंगी सवाल में कि एक किसी काम को 20 दिन में समाप्त कर सकता है, बी उसे 30 दिन में समाप्त कर सकता है, दोनों मिलकर कितने दिन में करेंगे। तो आपने करना क्या है कि भाई ए का यहां पर लिखना है समय और बी का समय लिखना है यहां पर। उसके बाद आपने क्या करना है, सामने देखो, उसके बाद आपने करना है कि 20 और 30 का एलसीएम बता दो मुझे जल्दी से, जल्दी से मुझे कमेंट बॉक्स में 20 और 30 का एलसीएम दिखना चाहिए। 20 और 30 का एलसीएम कितना होता है? आप कहेंगे सर 20 और 30 का एलसीएम होता है 60, और जो आप यहां 60 लोगे ना, जो एलसीएम होता है यही हमारा कुल कार्य मान लिया जाता है। बच्चे यही क्या मान लिया जाता है? टोटल वर्क, यानी कि कुल कार्य मान लिया जाता है, टोटल वर्क। तो जो हमने एलसीएम लिया है ना, ये टोटल वर्क मान लिया जाएगा। किसका? कि ए उस काम को 20 दिन में कर सकता है, बी उसे 30 दिन में कर सकता है। मैंने 20 और 30 का एलसीएम उठाया, मिला 60। मैंने 60 को टोटल वर्क मान लिया। अब मुझे निकालनी है क्षमता, अब मुझे निकालनी है एफिशिएंसी, मुझे निकालनी है एफिशिएंसी। बच्चे आप पेन को साइड में रखो, सामने देखो और मुझे एक सिंपल सी बात बताओ कि टोटल काम है 60 यूनिट, या फिर आप ये मानो कि टोटल का टोटल 60 रोटी है, टोटल 60 रोटी है और ए जो है उसे 20 दिन में खत्म कर सकता है। 60 रोटी को ए अगर खाने लगे तो 20 दिन में खत्म कर देगा।
तो एक दिन में कितना खाएगा ए? अगर टोटल 60 रोटी है और ए उसे 20 दिन में खत्म कर देता है 60 रोटी को, तो उसने एक दिन में कितनी रोटी खाई होंगी भाई? इस हिसाब से सोचो, खुद सोचो कि सर 60 रोटी है, वो 20 दिन में खत्म कर देगा 60 रोटी को, तो सर एक दिन में तो वो 60 टोटल काम बटे कितने दिन में कर सकता है? 20 दिन में, यानी कि सर एक दिन में तो वो 3 रोटी खा सकता है। कितनी रोटी? 3 रोटी। अब ये जो 3 रोटी है ना बच्चे, ये एक दिन का काम है, और एक दिन का काम ही क्या होता है? आपके दिमाग से आंसर आया सर क्षमता होती है, एफिशिएंसी होती है। ऐसे ही मुझे बता दो बी की क्षमता क्या है कि भाई टोटल 60 रोटी है और बी उन 60 रोटी को 30 दिन में खा सकता है, तो बी एक दिन में कितनी रोटी खाएगा? टोटल 60 रोटी है, बी उन्हें 30 दिन में खत्म कर सकता है, तो बी एक दिन में कितनी रोटी खाएगा? तो आप कहेंगे सर 60 बटे 30, आप कहेंगे सर 2। बच्चे ये 2 है ना, ये बी की क्षमता आ गई, बी की एफिशिएंसी आ गई। मैंने अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया कि एक दिन में किया गया काम क्षमता होती है, एक घंटे में किया गया किया गया काम क्षमता होती है, एक मिनट में किया गया काम क्षमता होती है। डिपेंड करेगा सवाल क्या दे रहा है। तो सवाल ने दिया 20 दिन और 30 दिन, तो भाई एक दिन का काम ही क्षमता होगी। मैंने कहा ए उसे 20 दिन में कर सकता है, बी उसे 30 दिन में कर सकता है, और मैंने 20 और 30 का एलसीएम लिया, मिला मुझे 60। मैंने उसे टोटल वर्क मान लिया, कुल कार्य मान लिया। मैंने क्षमता निकालने गया तो 60 बटे 20 3 मिला, 60 बटे 30 2 मिला। ये इनका एक एक दिन का काम है। मैंने कहा अगर दोनों लग जाए उन 60 रोटियों को खाने में, ए भी सा उस रोटी को खाने में लग जाए, बी भी, दोनों के सामने रख दी मैंने वो 60 रोटी, ये 60 रोटी मैंने दोनों के सामने रख दी, मैंने कहा लग जाओ खाने, तो आप मुझे बताओ कितने दिन में निपटा देंगे? आप कहेंगे सर ए जो है वो एक दिन में 3 रोटी खा सकता है, बी जो है वो एक दिन में 2 रोटी खा सकता है, तो दोनों अगर मिल जाएं तो बच्चे एक दिन में 5 रोटी खा लेंगे। दोनों अगर ए और बी मिल जाए तो एक दिन में 5 रोटी खा लेंगे। और रोटी खानी कितनी है? 60, और एक दिन में कितनी खा सकते हैं दोनों मिलकर? 5 रोटी। तो भाई कितने दिन में निपटा देंगे? 12 दिन में। तो यानी कि अगर दोनों मिल जाए ए और बी तो काम 12 दिन में निपट जाएगा। कितने दिन में? 12 दिन में। यही आपने करना है और पूरे चैप्टर में हम यही करेंगे, पूरे चैप्टर में हम यही करेंगे। ओके, तो चलिए अब मैं आपको पीडीएफ की तरफ लेकर चल रहा हूं। I hope आप उसका आंसर मुझे बहुत स्पीड से देने वाले हैं, बहुत स्पीड से, जल्दी से मुझे बताएंगे बच्चे सवाल का आंसर क्या होगा।
अब बताइए, कमेंट अब देखता हूं मैं तुम्हारे, आफत मच जाती है, कहती है क्लास में आया नहीं, कमेंट नहीं देख रहे सर, कमेंट नहीं देख। भाई कमेंट देख लो, एक घंटे तुम्हारे पढ़ाऊं ना तुम्हें, बताओ अब क्या कह रहे हो। पार्टनरशिप बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत छोटा सा चैप्टर है, जितने मैक्सिमम टाइप के क्वेश्चंस थे मैंने आपको करा दिए। इक्का दुक्का यार वो टाइप नहीं है, वो सवाल का लेवल है जो आपको परेशान कर रहा है। वो टाइप नहीं है कि पार्टनरशिप में इस टाइप का क्वेश्चन नहीं हुआ, वो लेवल है। टाइप तो हजार बन सकते हैं, लेवल वो कहो सर ये लेवल नहीं बन रहा हमसे, ऐसा बोलो तो बात समझ में आए। तो लेवल जो है वो लेवल एक दो लेवल अप करके मैं आपको आ, करा दूंगा उसमें सैटरडे में। बच्चे आप जिस बुक से कर रहे हो उस बुक में ना बैंक के क्वेश्चन बहुत ज्यादा हैं, जिस बुक में आप कर रहे हो बैंक के क्वेश्चन बहुत ज्यादा हैं, और बैंक का दो ही चैप्टर पे फोकस होता है केवल। किसका? एक तो बैंक का, एक तो चक्रवृद्धि ब्याज पे और एक पार्टनरशिप पे। बैंक अगर अच्छे लेवल के सवाल बनाता है ना, दो चैप्टर्स में बनाता है, एक तो चक्रवृद्धि ब्याज में और एक पार्टनरशिप साझेदारी में। बैंकिंग एग्जाम के सबसे इंपॉर्टेंट चैप्टर ही यही होते हैं। तो आप जिस बुक को कर रहे हो उसमें बैंक के सवाल हैं, पार्टनरशिप के, भाई उनका लेवल तो अच्छा होगा ही, आपको उतना लेवल पढ़ने की जरूरत नहीं है, परेशान होने की जरूरत नहीं है अगर आप उस सवालों को नहीं कर पा रहे हो, क्योंकि वो बैंक के पर्पज से बनाए गए सवाल हैं, तो इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिस लेवल का मैंने आपको कराया है पार्टनरशिप, उसी लेवल के सवाल प्रैक्टिस करो, बहुत अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी। उन्हीं में से ही सवाल बनने हैं वन डे एग्जाम बैंक को छोड़कर, क्योंकि बैंक दो ही चैप्टर में फोकस करता है, मैंने बताया आपको। तो सवाल ने कहा कि ए किसी कार्य को 10 दिन में समाप्त कर सकता है, बी इसे 15 दिन में समाप्त कर सकता है, दोनों मिलकर कितने दिन में समाप्त करेंगे। तो आपका टारगेट रहना चाहिए एलसीएम। भाई ए जो है वो उसे 10 दिन में समाप्त कर सकता है, जो बी भाई साहब हैं वो उसे 15 दिन में समाप्त कर सकते हैं। मैंने कहा 10 और 15 का एलसीएम मुझे कमेंट बॉक्स में भर भर के दिखाना चाहिए कि 10 और 15 का एलसीएम कितना होगा। आप कहेंगे सर 10 और 15 का एलसीएम तो 30 होता है। कितना? 30 होता है, और इसे ही मैं total work, T W total work यानी कि कुल कार्य मान लूंगा। टोटल वर्क यानी कि कुल कार्य मैं 30 मान लूं। यार आपको एलसीएम निकालना नहीं आ रहा है, तुम कैसे करोगे? 60 बता रहे हो, 60 एलसीएम होता है 10 और 15 का। पिछले सवाल में 20 और 30 का एलसीएम 90 बता रहा है कि 90 होगा, 90। तुम्हें ना ऑफलाइन में होना चाहिए था मेरे पास, कहां से हम ऑफलाइन चला रहे होते, तुम्हें मैं ऑफलाइन में बुलाता, तब तो तब तुम 20 और 30 का एलसीएम 90 नहीं, हाथ जोड़ कह देते कि जी 60 ही होगा। तो क्या करें, पर ऑफलाइन चलती नहीं है हमारी। तो यहां पर भाई एलसीएम हो गया 30। मैंने कहा एक ही क्षमता बताओ, तो आप टोटल काम कितना है 30 और 10 से डिवाइड कर दोगे आ जाएगा 3, ये एक ही क्षमता है। आप टोटल काम है 30 और बी का कितने दिन में, 15 दिन में कर सकता है, तो बी का एक दिन का काम कितना है 2 यूनिट, बी का एक दिन का 2 यूनिट। क्षमता निकाल ली आपने ए और बी की, एफिशिएंसी निकाल ली। उसने कहा अगर दोनों मिल जाए, दोनों मिलकर अगर इस काम को करना शुरू करें तो भाई अगर दोनों मिल जाएंगे तो दोनों की क्षमता कितनी हो गई बच्चे? आप कहेंगे सर दोनों की जो क्षमता है ना वो छह यूनिट है, छह यूनिट प्रतिदिन, एक दिन में वो छह यूनिट काम कर सकते हैं दोनों मिलकर। एक दिन में छह यूनिट काम कर सकते हैं दोनों मिलकर, पांच यूनिट सॉरी, एक दिन में पांच यूनिट काम, तीन और दो पांच यूनिट काम कर सकते हैं मिलकर। अब मैंने कहा मिल जाए तो तीस यूनिट काम को करने में कितना समय लेंगे, तीस बटे और दोनों की क्षमता पांच से डिवाइड कर देंगे, आपका आंसर आएगा सर छह दिन। कितना आंसर आएगा? आपका आंसर आएगा छह दिन। यानी कि सर अगर वो दोनों भाई मिल जाए ना तो वो छह दिन में खत्म कर देंगे उस तीस यूनिट काम को। कितने में? छह दिन में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे लेकर चलता हूं जल्दी से, मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर मुझे दोगे, जल्दी से बता दो। सवाल अलग है, थोड़ा सा चेंज किया मैंने सवाल, बताओ जल्दी से। ए तथा बी मिलकर किसी कार्य को पंद्रह दिन में खत्म कर सकते हैं। देखो इस बार उन्होंने कहा दोनों मिल जाएं तो पंद्रह दिन में कंप्लीट कर सकते हैं, और बी अकेला इसे बीस दिन में कंप्लीट कर देगा, बी अकेला उसे बीस दिन में कंप्लीट कर देगा। तो बताइए ए अकेला उसे कितने दिन में समाप्त कर सकता है? तो आपने करना क्या है कि ए और बी अगर मिल जाएं तो बच्चे ए और बी एक साथ बोला है, एक साथ रखेंगे उनको। ए और बी पंद्रह दिन में कर सकते हैं और बी अकेला, मेरे भाई सैनिक भाई, बी अकेला कितने दिन में कर सकता है? बी अकेला बीस दिन में कर सकता है। देखो उसने एक जो समय दिया है वो ए और बी दोनों को जोड़कर दिया है और दूसरा समय उसने बी को अलग करके दिया है। मैं आपसे पूछता हूं पंद्रह और बीस का एलसीएम कितना है? मुझे स्क्रीन पर दिखा नहीं अभी, पंद्रह और बीस का एलसीएम दिख गया। अरे वाह, तुम्हें पता है मैं क्या पूछने वाला हूं तुम्हें? आप कहेंगे सर पंद्रह और बीस का जो एलसीएम है ना वो साठ है। कितना है? पंद्रह और बीस का एलसीएम है साठ, और साठ ही हमारा टोटल वर्क यानी कि कुल कार्य हो जाएगा। अब मैं आपसे पूछता हूं ए और बी की क्षमता कितनी है, इन दोनों की क्षमता कितनी है? आप कहेंगे सर साठ बटे पंद्रह, इन दोनों की क्षमता है चार यूनिट, दोनों की एफिशिएंसी कितनी है? चार यूनिट। फिर मैंने आपसे कहा भाई बी अकेले की क्षमता कितनी है? बी अकेले की क्षमता है साठ बटे बीस, यानी कि बी अकेले की क्षमता है तीन यूनिट। बी अकेले की क्षमता कितनी है? तीन यूनिट। क्षमता का मतलब क्या? क्षमता का मतलब है एक दिन में बी तीन यूनिट काम कर सकता है, एक दिन में बी तीन रोटी खा सकता है, और दोनों अगर मिल जाएं तो एक दिन में चार रोटी खा लेंगे।
अगर ए और बी मिल जाएं तो एक दिन में चार रोटी खा लेंगे, अगर बी अकेला रहे तो एक दिन में तीन रोटी खा लेगा। भाई मेरे, मैंने आपसे कहा ए अगर अकेला रहे तो एक दिन में कितनी रोटी खा लेगा? आप कहेंगे सर बी तो तीन खा सकता है, तो बी की क्षमता मैंने उसको दे दी, दोनों की मिलकर है चार यूनिट, तो क्या ए की क्षमता एक यूनिट ही बचेगी? भाई ए और बी दोनों की जो एफिशिएंसी है, जो उनकी क्षमता है, जो उनकी कार्यकुशलता है, वो चार यूनिट है और बी अकेले की तीन यूनिट है, तो ए की तो एक यूनिट ही बची भाई, यानी कि ए की जो क्षमता है वो एक यूनिट है, वो एक दिन में एक रोटी खा सकता है बस ए। बड़ी कम खुराक है भाई, डाइटिंग पे चल रहा है या फिर पता नहीं क्या सीन है, वो एक दिन में एक रोटी खा सकता है ए। ओके, अब उसने कहा ए अकेला कितने दिन में कर देगा, तो बच्चे ए अकेले की जो क्षमता है, ए की जो एफिशिएंसी है वो तो एक यूनिट है, और भाई साठ यूनिट काम कराना है बटे ए की क्षमता है एक यूनिट, तो काम कितने दिन में कर देगा ए? साठ दिन में इस काम को निपटा देगा। ए अगर अकेला लगा रहे तो साठ यूनिट काम को साठ यूनिट साठ दिन में खत्म कर देगा। ओके, चलिए अगले सवाल पर चलते हैं। इस सवाल के पास आओ, थोड़ा सा लेवल चेंज किया मैंने सवाल का, थोड़ा सा। बहुत आसान टॉपिक है और बहुत ही आसान चैप्टर है टाइम एंड वर्क। सवाल चैप्टर में जो दम है ना, वो दो चैप्टर में मुझे दम लगता है। एक तो आपका टाइम स्पीड डिस्टेंस, समय चाल और दूरी, और दूसरा मुझे लगता है ब्याज, इंटरेस्ट वाले चैप्टर में। ब्याज वाले चैप्टर में दम है, उसमें भी चक्रवृद्धि में थोड़ा सा, उसे भी हम इतने इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे ना, भूल जाओगे फॉर्मूले सॉर्मूले को। आप आप कहोगे कि सर क्या जरूरत थी फॉर्मूला बनाने की जब सवाल बिना फॉर्मूले के हो रहे हैं। तो चक्रवृद्धि ब्याज में टाइम स्पीड डिस्टेंस भी, इन दो चैप्टर्स में थोड़ा सा दम है, उन्हें आराम से पढ़ेंगे। बाकी तो पूरा मैथ ही इजी है, पूरा मैथ इजी है। तो सवाल को देखिए, उसने कहा ए अकेला किसी काम को अट्ठारह दिन में, बी अकेला उसे पंद्रह दिन में पूरा कर सकता है। दोनों की अलग अलग समय दे दिया कि ए उसे अट्ठारह दिन में निपटा सकता है और बी उसे पंद्रह दिन में निपटा सकता है। बात क्लियर हुई। उसने कहा बी अकेले ने इसे दस दिन कार्य करके छोड़ दिया, पता नहीं क्या इनकी राड हुई क्या हुई। बी अकेले ने दस दिन काम किया और काम छोड़कर भाग गया, तो ए ने कितने और दिनों में काम को पूरा कर लिया होगा। सवाल को पढ़ो, जिससे यह सवाल नहीं समझ में आ रहा उसका काम है सिर्फ सवाल की रीडिंग करना। सवाल की रीडिंग करो, जस्ट रीडिंग करनी है आपको, करो जल्दी से रीडिंग करो सवाल की। तो आप कह रहे हो सर ए अकेला किसी काम को अट्ठारह दिन में, बी अकेला पंद्रह दिन में कर सकता है, बी ने दस दिन काम किया और भाग गया, तो बचा हुआ काम ए ने कितने दिन में किया होगा। ऐसे रीड करो सवाल को। तो आपको दिखा कि ए अकेला कितने दिन में कर सकता है, अट्ठारह दिन में, तो आपने यहां पे लिखा कि सर ए अट्ठारह दिन में, बी अकेला कितने दिन में कर सकता है सर पंद्रह दिन में, तो आपने यहां पर लिखा बी पंद्रह दिन में। ओके, अब आगे चलते हैं। क्या अब आपको अगर समय मिल गया अठारह पंद्रह, मुझे एलसीएम बता दो अठारह पंद्रह का। टोटल वर्क वही होगा जो अठारह पंद्रह का एलसीएम। जल्दी से बता दो यार, नहीं बताओगे? बताओ। अठारह पंद्रह का एलसीएम है नब्बे, बिल्कुल सही जवाब। अठारह पंद्रह का एलसीएम होता है नब्बे और ये नब्बे ही मैं टोटल वर्क कुल कार्य मान लूंगा। अब इनकी क्षमता भी बता दो, जब इतना काम आपने कर ही दिया है तो ये काम भी कर दो कि अगर टोटल वर्क नब्बे है, ए उसे अट्ठारह दिन में करेगा नब्बे यूनिट को, तो ए एक दिन में कितना काम करेगा, एक सिंगल डे में ए कितना काम करेगा? तो आप कहेंगे सर नब्बे बटे अट्ठारह यानी कि पांच दिन में, सॉरी एक दिन में पांच यूनिट काम कर सकता है। मैंने कहा बी की क्षमता बता दो, जब इतना काम आपने कर ही दिया है तो नब्बे बटे पंद्रह यानी कि छह यूनिट। भाई ये पांच और छह एफिशिएंसी आ गई, भाई इसको नहीं किया आपने अभी। तो मैंने कहा ए की क्षमता है पांच यूनिट, बी की क्षमता है छह यूनिट, एक एक दिन का काम है ये, यानी कि ए जो है वो एक दिन में पांच यूनिट काम कर सकता है, बी जो है वो एक दिन में छह यूनिट काम कर सकता है। सवाल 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 तो अब शुरू हुआ है, सवाल तो अब शुरू हुआ है। सवाल ने आपसे कहा कि बी अकेले ने इस पर दस दिन काम किया, बी अकेले ने दस दिन काम किया और छोड़ दिया। मैंने आपसे पूछता हूं, बी ने दस दिन काम किया और छोड़ दिया, सवाल ने लिखा है इस बात को। मैंने कहा बी का दस दिन का काम कितना है? आप कहेंगे सर ये क्या पूछ रहे हो? हां मैं पूछ रहा हूं कि बी का दस दिन का काम कितना है। आपको एक बात बहुत अच्छे से पता है कि बी का एक दिन का काम कितना है। बच्चे बी का एक दिन का जो काम है वो तो छह यूनिट है। भाई जो क्षमता निकाली है मैंने पांच और छह, वो एक एक दिन का काम ही तो निकाला, एक एक दिन का काम ही तो निकला है वो। मैं आपसे कहता हूं बी का एक दिन का काम छह यूनिट, तो बी का दस दिन का काम कितना होगा? एक दिन का छह, दो दिन का बारह, तीन दिन का अठारह, चार दिन का चौबीस। सर मैं क्षमता को दिनों से गुणा कर दूंगा, तो यहां पर मैंने कहा बी का दस दिन का काम कितना होगा? आप कहेंगे सर क्षमता है छह यूनिट, आप दस से गुणा कर दो, यानी कि बी ने जो काम किया है वो साठ यूनिट काम किया दस दिन में। और फिर भाई साहब बी भाग गया, रिश्ते वाले आ गए होंगे, कुछ भी आ गए होंगे, आप कहीं कुछ काम कर रहे हो, मम्मी बुला ले फोन करके कि बेटा एक काम कर, दो किलो या डेढ़ किलो दाल ले आ, मम्मी मुझे बहुत जरूरी काम है, मैं आ ही नहीं सकता, मैं कसम खा रहा हूं मम्मी आ ही नहीं सकता। और पापा का फोन आ जाए, बेटा संडे में फ्री रहियो, क्यों? वो देखने वाले आ रहे, हाँ ठीक है पापा जी, चाहे कितना भी जरूरी काम हो, ठीक है पापा जी, वो ठीक है कैसे हो जाता है वो? तो ये बी का भी कुछ ऐसा ही इंपॉर्टेंट काम रहा होगा कि बी छोड़कर भाग गया। मेरा सवाल है कि शेष काम कितना बचा? भाई शेष काम कितना बचा? काम होना था 90 यूनिट और भाई 60 यूनिट बी कर गया, तो शेष काम तो 30 यूनिट बचा है। जो शेष काम है वो रिमेनिंग है, वो 30 यूनिट बचा। अब इस 30 काम को कौन करेगा? इस 30 काम को ए अकेला करेगा। भाई ए की तो हो चुकी है शादी, क्या करे वो, कहां जाएगा घर? शाम को जाना है उसे, तो सुबह सुबह रोटी पैक करके मिल गई कि शाम को 6 बजे से पहले घर में दिख मत जाइयो। तो भाई जो बचा हुआ काम है 30 यूनिट, इसको तो ए को ही करना पड़ेगा, ए को ही करना पड़ेगा। और ए की जो क्षमता है वो तो 5 यूनिट है। तो बच्चे 30 यूनिट काम बच रहा है और ए की क्षमता 5 यूनिट, तो ए इसे 6 दिन में खत्म कर देगा शेष काम को। आंसर कितना आएगा? 6 दिन। बिल्कुल सही जवाब, बिल्कुल सही जवाब होगा 6 दिन। गुड। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये सवाल करो जल्दी से, मुझे आंसर बता दो क्या होगा बच्चे। लेवल धीरे धीरे बढ़ाऊंगा ऐसे ना, तो दूसरे क्वेश्चन में लेवल बढ़ा के दे दो। क्या कह रहा है दिखाना। अच्छा ऊपर चलना, ऊपर ऊपर चलना, ऊपर, हाँ ठीक है। चलो बताओ जल्दी से इस सवाल का आंसर क्या होगा। ए किसी काम को 12 दिन में, बी उसे 15 दिन में पूरा करता है। ए ने अकेला काम शुरू किया लेकिन 3 दिन बाद बी भी आ गया। ए ने काम शुरू किया है और 3 दिन बाद बी भी आ गया। सवालों को अरेंज मैं उस तरीके से करके लाया हूं जिस तरीके से आपके दिमाग में उन्हें सेट करना है मुझे। देखना, ए ने काम शुरू किया लेकिन 3 दिन बाद बी भी शामिल हो गया, तो भाई बचे हुए काम को दोनों कितने दिन में पूरा करेंगे? सवाल को पढ़ो, रीड कर। जब सवाल समझ में ना आए ना, उसे जस्ट आप रीड करना शुरू कर दो। मैं गारंटी देता हूं 50% सवाल दोबारा रीड करने से समझ में आ जाता है। होता है, एक्सपेरिमेंटेड चीज बता रहा हूं मैं आपको। तो रीड करो सवाल को। देखो उसने कहा ए किसी काम को 12 दिन में कंप्लीट कर सकता है भाई, 12 दिन में। बी उस काम को कितने दिन में कंप्लीट कर सकता है? 15 दिन में। मेरा सवाल आपसे वही जो मैं हर सवाल में पूछूंगा, हर सवाल में मेरा सवाल वही रहेगा कि 12 15 का एलसीएम कितना होगा। आंसर बताओ, 12 15 का एलसीएम कितना होगा? बच्चे आप कहेंगे सर 60 यूनिट, और यही एलसीएम टोटल वर्क कुल कार्य बन जाएगा।
अब मैंने कहा इनकी क्षमता और बता दो, जब आपने इतना काम कर ही दिया है तो। मैंने कहा अगर 60 यूनिट टोटल काम है भाई, ए उसे 12 दिन में कर सकता है, तो ए उसे एक दिन का, एक दिन में कितना काम करेगा, वो क्षमता होगी एक दिन का काम। तो 60 बटे बारह, आप कहेंगे सर 5 यूनिट काम। मैंने कहा 60 बटे पंद्रह, तो आप कहेंगे सर 4 यूनिट। यानी कि जो 5 और 4 आए हैं ना सैनिक भाई, ये उनकी क्षमता है, ये उनकी एफिशिएंसी है, एक एक दिन का काम। सवाल तो अब शुरू होगा, ये तो आपको करना ही है। सवाल तो अब शुरू होगा कहां से? सवाल तो असली यहां से शुरू हुआ है। पढ़ो सवाल को और सवाल के हिसाब से चलो। सवाल कहता है ए अकेला काम शुरू करता है। ए सुबह आ गया, रोटी लेकर रख दी रोटी, भाई काम शुरू कर दिया ए ने। ए ने काम शुरू किया, लेकिन 3 दिन बाद बी भी काम पर आ गया। अब बी को तो आना ही था, कहां जाता बी, कहां जाता बी, बी को तो आना ही था। लेकिन बी आया कब है? बी आया है बच्चे 3 दिन बाद। क्या 3 दिन तक ए अकेला लगा रहा होगा? यस और नो में जवाब दो। ए ने अगर काम शुरू किया और 3 दिन बाद बी भी काम पे आया, तो क्या 3 दिन तक ए ने अकेले काम किया होगा? यस सर। तो आप मुझे बताओ कि ए का 3 दिन का काम कितना हुआ? ए का 3 दिन का काम कितना हुआ? आप कहेंगे सर ए की जो क्षमता है वो 5 यूनिट है और उसने एक दिन में 5 यूनिट किया, तो 3 दिन में कितना कर दिया होगा सर? 5 गुणा 3 यानी कि कितना? 15 यूनिट काम, 15 यूनिट काम। मुझे बता दो शेष काम कितना बचा? शेष काम कितना बचा? आप कहेंगे 60 टोटल होना है, 15 ए ने अकेले कर दिया 3 दिन में, तो सर शेष काम जो रिमेनिंग वर्क है वो 45 यूनिट बचा। इस 45 को कौन करेगा? अब बी भी आ चुका है, अब बी भी आ चुका है कि 3 दिन बाद बी भी काम में शामिल हो गया, तो बचे हुए काम को दोनों कितने दिन में कर देंगे? बचा हुआ काम है कितना? 45 यूनिट, और इसे करेंगे कौन कौन? दोनों मिलकर, ए भी और बी भी। क्षमता कितनी हुआ इनकी? भाई क्षमता तो इनकी नौ, पांच और चार, पांच और चार यूनिट, 9 यूनिट क्षमता है। काम होना है 45, क्षमता है 9, तो कितने दिन में कर देंगे? 5 दिन में। कितने दिन में कर देंगे? 5 दिन में उसे कंप्लीट कर देंगे बचे हुए काम को। मेरा सवाल आपसे दूसरा है, यहां पर तो उसने कह दिया बचे हुए काम को कितने दिन में करेंगे। मेरा सवाल आपसे है कुल कार्य कितने दिन में समाप्त होगा? जल्दी से मुझे आंसर बता दो। मेरा क्वेश्चन है दूसरा कि कुल कार्य कितने दिन में समाप्त होगा? कुल कार्य टोटल वर्क कितने दिन में समाप्त होगा? जल्दी से आंसर बता दो।
अगर सवाल पूछे कुल कार्य कितने दिन में समाप्त होगा, तो आपने करना है कि सर जब दोनों ने काम किया तो पांच दिन तो ये थे और तीन दिन ए अकेला लगा रहा है, सर कुल कार्य तो आठ दिन में समाप्त हुआ। भाई पांच दिन तो दोनों ने मिलके किया जो हमने निकाला, और तीन दिन ए पहले लग रहा था, तो टोटल काम आठ दिन में होगा। ऐसा भी सवाल में पूछेगा वो आपसे कुल कार्य। हर बार वो बचा हुआ कार्य का समय नहीं पूछेगा, वो टोटल काम का भी समय पूछेगा। क्वेश्चंस में आएंगे ऐसे सवाल भी, ठीक है। तो यहीं पर हमने ये चीज सीख ली। अगले सवाल पे चलते हैं। ये सवाल देखिए, बताएंगे जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। ए कोई काम पंद्रह दिन में, बी कोई काम बीस दिन में पूरा कर सकता है। यदि दोनों चार दिन तक साथ काम करें तो शेष बचा काम पूरे काम का कौन सा हिस्सा होगा। सवाल का सब कुछ चेंज कर दिया मैंने, थोड़ा सा लेवल बढ़ाया सवाल का। तो जल्दी से बच्चे आंसर बताएंगे। काम हमारा वही रहना है, ए और बी एलसीएम लेना है, टोटल वर्क निकालना है, क्षमता निकालनी है। क्षमता निकालने तक तो हर सवाल में काम करना है आपको, उसके बाद सवाल पढ़ना है कि सवाल आपसे कहना क्या चाहता है, सवाल आपसे कहना क्या चाहता है, उसके बाद ये चीज आपने स्टार्ट करनी है। तो आप कहेंगे ए कोई काम पंद्रह दिन में, बी कोई काम बीस दिन में। सर जी जल्दी से बता दो आंसर कितना होगा, जल्दी बताओ, मेरी मैथ कमजोर है, क्या करूं? सोनू मैं भाई इसका इलाज बता चुका हूं पहले किसी ना किसी वीडियो में, इसका इलाज बता चुका हूं मैं। मैथ कमजोर का इलाज कैसे करना है। रोज सुबह चार बजे उठो और पूजा करो डेढ़ घंटे, फिर पीपल के पेड़ पे धग्गा बांध के आओ, किसी तालाब की परिक्रमा करो, सोमवार और शनिवार दो व्रत रखो, पढ़ाई मत करो। <laughs> ये पढ़ाई करोगे तो मैथ सही नहीं होगा। व्रत कर रखो दो तीन, चींटियों को दाना खिलाओ, है ना। तो अरे भाई मैथ सही कैसे होगा? मैं पढ़ा रहा हूं, बेसिक से क्लास चल रही है, इन, इन क्लास को लेने से ही तो मैथ सही होगा। कोई और टॉनिक है क्या? या कोई पतंजलि ने कोई ऐसा टॉनिक निकाल दिया हो कि भाई उसको खाने से मैथ सही हो जाएगा? नहीं होगा ना। सारा काम प्रैक्टिस, इसका आंसर भी आपके पास है, फिर भी आप पूछ रहे हो मैथ सही कैसे होगा? प्रैक्टिस से होगा, पढ़ने से होगा। पढ़ो। ये जितने भी मैं परमवीर क्लास में बैच, बैच में क्लास ले रहा हूं ना, एक एक क्लास को नोट्स बनाकर लिख लोगे ना, मैं गारंटी से कहता हूं आप SSC GD तो छोड़ो, सीजीएल प्री तक बैठ जाना। सीजीएल प्री तक की गारंटी ले रहा हूं, मेंस की नहीं, सीजीएल प्री तक बैठ जाना। सीएचएसएल, एमटीएस, सीजीएल प्री और आपके स्टेट एग्जाम जितने भी हैं, एक भी सवाल अगर आप छोड़कर आ जाओ तो ये परमवीर बैच पूरा कर लो बस, तो सवाल ने कहा कि ए कोई काम पंद्रह दिन में, भाई ए उस काम को पंद्रह दिन में कर सकता है, बी उस काम को बीस दिन में कर सकता है। तो आप एलसीएम बता दो पंद्रह और बीस का, आप कहेंगे सर साठ यूनिट, यही हमारा टोटल वर्क हो जाएगा, यानी कि कुल कार्य हो जाएगा साठ यूनिट। ओके, अब सवाल में आपसे आपसे पूछता हूं कि इनकी क्षमता, इनकी एफिशिएंसी और बताओ मेरे सैनिक भाई, इनकी एफिशिएंसी क्या होगी? ए की क्षमता होगी साठ बटे पंद्रह, यानी कि पंद्रह चौके साठ। बी की क्षमता होगी साठ बटे बीस, यानी कि बी की क्षमता होगी तीन। ये जो क्षमता हम निकालते हैं, क्या आप जानते हो ये क्या होती है? ये इनका एक एक दिन का काम होता है कि एक दिन में कितने कितने काम ये कर सकते हैं। सवाल ने कहा यदि दोनों चार दिन तक एक साथ काम करें, दोनों चार दिन तक एक साथ काम करें, तो मुझे एक बात बताओ, अगर दोनों एक साथ काम करते हैं तो एक दिन का कितना काम हुआ? बच्चे एक दिन का काम का मतलब होता है उनकी क्षमता, उनकी एफिशिएंसी को जोड़ दो, वही एक दिन का काम है। तो एक दिन में सात यूनिट, उसने कहा चार दिन तक काम किया है दोनों ने, तो चार दिन में कितना कर देंगे भाई? सात गुणा चार यानी के अट्ठाईस यूनिट काम वो निपटा देंगे चार दिन में। सवाल ने पूछा क्या आपसे? उसने कहा शेष बचा काम, जो शेष बच गया है ना काम, वो पूरे काम का कौन सा भाग है? पहले मेरा आपसे सवाल है शेष काम बचा कितना है? शेष काम बचा कितना है? आप कहेंगे सर जो रिमेनिंग वर्क होगा ना वो साठ में से सर अट्ठाईस घटा दो, अट्ठाईस आप घटा दोगे तो सर बत्तीस आएगा, यानी कि सर ये बत्तीस काम तो रिमेनिंग है। उसने कहा जो शेष काम है ना वो पूरे काम का कौन सा हिस्सा है, पूरे काम का। तो आप कहेंगे सर बत्तीस बटे पूरा काम कितना है साठ यूनिट, तो इतना हिस्सा है। तो चार से कटेगा चार अट्ठे बत्तीस और पंद्रह चौके साठ। आपका आंसर कितना आएगा भाई? आपका आंसर आएगा आठ बटे पंद्रह। बात क्लियर हुई? आपका आंसर आएगा आठ बटे पंद्रह, बिल्कुल सही जवाब होगा, बिल्कुल सही जवाब। अगले सवाल के लिए तैयार रहना, मुझे आंसर बहुत जल्दी चाहिए, बहुत ही जल्दी मुझे आंसर चाहिए आपका। मैं देखता हूं कौन इसका आंसर जल्दी देगा। बच्चे टाइम एंड वर्क के सवाल होते हैं कि आप स्पीड बनाओ, जितनी स्पीड आप बना सकते हो। मुझे उम्मीद है कि आप इसका आंसर बहुत जल्दी दोगे। स्पीड बनाओ जितनी बना सकते हो स्पीड। <laughs> अच्छा ठीक है।
सर आप ज्यादा क्वेश्चन लाया करो। भाई ज्यादा क्वेश्चन ले आऊं, लेकिन घंटा तो मेरे पास एक ही है मेरे शेर, घंटा तो एक ही है। अंजलि कितना आया? अंजलि का तो बहुत आ गया, तुम बताओ तुम्हारा कितना आया? महेंद्र कितना आया तुम्हारा? नाम तो इतना भारी लिया हुआ है महेंद्र, और ऐसे काम कर रहे हो। तुम्हें सुनाऊं भी तो कैसे सुनाऊं, इतना रिस्पेक्टेड नाम है महेंद्र। कोई चीकू, कोई गुड्डू, छोटू, मोटू, ऐसे नाम होते तो उनको मैं सुनाता भी। अब महेंद्र नाम है, कैसे महेंद्र बाहुबली वाली फील आती है तुम में से, तुम बाहुबली होकर ऐसी बातें करोगे। देखो ए और बी कोई काम 6 और 12 दिन में पूरा कर सकते हैं, दोनों एक साथ काम शुरू करते हैं, लेकिन 3 दिन बाद ए काम छोड़ देता है। तदनुसार काम पूरा करने में कितना समय लगेगा? काम पूरा करने में, देखो सवाल पे सबसे पहला काम आपका होना चाहिए टोटल वर्क निकालने का, कुल कार्य निकालने का। तो आप कहेंगे ए किसी कार्य को 6 दिन में कर सकता है, बी उसी कार्य को 12 दिन में कर सकता है। टोटल एलसीएम हो गया 12, यही मेरा टोटल वर्क होगा, कुल कार्य यही होगा 12। मेरा अगला सवाल आपसे है, इनकी क्षमता बताओ, इनकी एफिशिएंसी बताओ। तो आप कहेंगे, आप कहेंगे सर क्षमता निकालनी है तो 12/6, यानी कि क्षमता आ गई 2। क्षमता निकालनी है 12/12, इसकी क्षमता आ गई 1। क्षमता मिल गई 2 और 1। सवाल तो अब शुरू हुआ है यहां से। दोनों एक साथ काम करना शुरू करते हैं, लेकिन 3 दिन बाद ए भाग गया। इस बार क्या हो गया ए के साथ? 3 दिन बाद ना ए भाग गया। मेरा आपसे सवाल है, अगर दोनों ने काम करना शुरू किया और ती बी जो ए है वो 3 दिन बाद भगा है, मेरा आपसे सवाल है क्या 3 दिन तक उन्होंने एक साथ काम किया होगा? क्या उन्होंने 3 दिन तक एक साथ काम किया होगा? सर बिल्कुल किया होगा। तो आप मुझे बता दो ए प्लस बी का 3 दिन का काम कितना है? 3 दिन का बच्चे, एक दिन का काम तो इनकी क्षमता होती है 3, और 3 दिन का काम कितना हो जाएगा? 9 यूनिट। भाई रिमेनिंग काम कितना है, शेष काम कितना है? 12 में से 9 गए, रिमेनिंग काम है 3 यूनिट। रिमेनिंग काम है 3 यूनिट। अब ए भाग चुका है, ए काम छोड़कर भाग चुका है, तो रणभूमि में कौन डटा हुआ है? काम करने के लिए तो रणभूमि में बी डटा हुआ है कि नहीं? तो ये जो शेष काम है इसको कौन करेगा? इसको करेगा बी। तो 3 यूनिट काम और बी की क्षमता है 1। बच्चे इसे 3 दिन में कर देगा। सवाल ने आपसे पूछा क्या है, एक बार थोड़ा सा झांक कर देखो तो। सवाल ने पूछा है काम पूरा होने में कुल कितने दिन लगेंगे। वो ये नहीं कह रहा कि शेष काम में को होने में कितने दिन लगेंगे।
मैंने कहा था पिछले सवाल में आपसे कि सवाल में आपसे यह भी पूछ सकता है कि काम को पूरा होने में कुल कितने दिन, भाई पूरा समय पूछा है उसने, शेष कार्य वाला नहीं, कुल समय। तो तीन दिन तो ये हो गए, और भाई तीन दिन उन्होंने सात काम किया था, तो टोटल हो गए छह दिन। आपका आंसर है ऑप्शन नंबर सी। ये सवाल पे बड़े गौर से आपने देखना है कि वो आखिर आपसे पूछ क्या रह रहा, पूछ क्या रहा है। ठीक है सर, जल्दी जल्दी करवाई, अभी अभी करवाई, एक सवाल हो गई, अगला सवाल होने वाली, तो जल्दी जल्दी करवाई। आप थोड़ा सा पहले हिंदी सुधारी अपना, तब बात बनी। ओके, तो ये सवाल करो जल्दी से, क्या होगा। अब ये सवाल का लेवल बढ़ा, अब आएगा मजा, क्योंकि सवाल का बढ़ा लेवल। अब सवाल को करी, जल्दी जल्दी करी, क्या होगी आंसर, मतलब क्या होगा आंसर। ए और बी एक काम को बारह दिन में पूरा कर सकते हैं, बी और सी उस काम को पंद्रह दिन में पूरा कर सकते हैं, सी और, अब इस बार उन्होंने जोड़ा बना दिया भाई, तीन लोग हैं ए बी सी, इस बार उसने जोड़ा बना दिया, ए बी को एक साथ रखा, बी सी को एक साथ रखा, सी ए को एक साथ रखा, सी ए को एक साथ रखा। उसने कहा ए और बी बारह दिनों में, बी और सी पंद्रह दिनों में, सी और ए बीस दिनों में पूरा कर सकते हैं। यदि ए बी सी तीनों मिल जाएं तो काम पूरा कितने, ये सवाल परेशान करेगा, हंड्रेड परसेंट आप गलती करोगे इसमें। अगर आप इस सवाल को पहली बार कर रहे हो ना, तो मैं गारंटी से कहता हूं आप गलती करोगे, लेकिन इसके बाद गलती की गुंजाइश नहीं होगी, इसके बाद कभी लाइफ में गलती नहीं करोगे आप इस सवाल में। देखना, पहले उसने कहा ए और बी अगर मिल जाएं तो बारह दिन में, भाई अगर ए और बी मिल जाएं तो कितने दिन में, बारह दिन में। उसने कहा बी और सी पंद्रह दिन में, अगर बी और सी मिल जाए तो पंद्रह दिन में। उसने कहा सी और ए बीस दिन में, तो अगर सी और ए मिल जाए तो बीस दिन में। मेरा आपसे सवाल जो मैं पिछले आठ दस सवालों से पूछता आ रहा हूं, उसका आंसर मिल जाना चाहिए मुझे। मैंने कहा कि मुझे बता दीजिए बारह पंद्रह बीस का एलसीएम कितना होता है। आप कहेंगे सर साठ होता है, और यही आपका टोटल वर्क हो जाएगा, यही आपका कुल कार्य हो जाएगा। अब अगला सवाल मेरा कि इनकी क्षमता भी बता दो। भाई क्षमता ए और बी की एक साथ निकलेगी, अलग-अलग क्षमता नहीं निकलेगी ए और बी की, क्योंकि उनका जो समय दिया है ना बारह दिन, वो दोनों का कंबाइंड दिया है। मुझसे उसने ये नहीं कहा कि ए इतने दिन में कर सकता है, बी उतने दिन में, उसने बोला ए बी, बी सी और सी ए। तो जो क्षमता निकलेगी ना, जो एफिशिएंसी निकलेगी, वो ए बी की एक साथ निकलेगी, बी सी की एक साथ निकलेगी और सी ए की एक साथ निकलेगी। ओके, तो यहां पर यह कितना होगा, साठ बटे बारह यानी कि पांच। यह कितना होगा, साठ बटे पंद्रह यानी कि चार। ये कितना होगा, साठ बटे बीस यानी कि तीन। बच्चे जो ये पांच, चार और तीन एफिशिएंसी आई है ना, ये इनकी कंबाइंड है, इनकी टोटल क्षमता है ए बी, बी सी और सी ए की कंबाइंड ग्रुप में क्षमता है। अब मुझे तो चाहिए क्या, मुझे तो ए बी सी तीनों की मिलाकर चाहिए। अब इस तरह के सवालों में आपने करना क्या होता है, सामने देखो, करना है बच्चे सबको जोड़ दो। तो दो बार तो ए आया है, दो बार बी आया है, दो बार सी, तो दो ए प्लस दो बी प्लस दो सी। यस भाई, दो दो बार आए हैं तो इनकी क्षमता भी जुड़ जाएंगी, पांच चार नौ और तीन बारह। तो बच्चे आप क्या यहां से दो को कॉमन ले सकते हो, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, A plus B plus C बराबर बारह, तो दो छिक्के बारह। तो आप मुझे बताइए A plus B plus C की क्षमता कितनी आ गई? A plus B plus C की जो एफिशिएंसी है वो तीनों की कंबाइंड है छह यूनिट। सवाल में आपसे पूछा है कि ए बी सी मिलकर कितने दिन में कर देंगे। जब ए बी सी तीनों मिलेंगे तो उनकी क्षमता है मेरे पास छह यूनिट और टोटल काम तो साठ है, तो साठ टोटल काम है बटे ए बी सी की क्षमता कितनी है छह। मेरे भाई मेरे शेर, आंसर कितना आएगा, दस दिन आएगा। सवाल खत्म नहीं हुआ, सवाल तो अगला अब पूछूंगा इसी में ही आपसे, इसी सवाल में आपसे पूछूंगा। इस सवाल का तो आंसर आप सभी बहुत देर से कह रहे हो सर दस दिन दस दिन दस दिन। मेरा आपसे सवाल है क्या, मेरा सवाल है ए अकेला कितने दिन में करेगा? जल्दी से मुझे आंसर बता दो, ए अकेला कितने दिन में करेगा? क्या आपका आंसर होगा उस केस में? है कोई? चार हजार इकतालीस सौ बयालीस सौ बच्चे देख रहे हैं, क्या आप में से ऐसा है कोई जो मुझे बता सकता है कि ए अकेला कितने दिन में काम को करेगा? बच्चे अगर ए अकेले से मुझे काम कराना है तो क्या ए की क्षमता, ए की एफिशिएंसी मेरे पास होनी चाहिए, ए का एक दिन का काम होना चाहिए। सोचो इस बारे को, इस बात को सोचो, अगर ए से काम कराना है तो ए की एक दिन का काम मेरे पास होना चाहिए। लेकिन यहां पर तो तीनों का साथ में दिया हुआ है, तो क्या करूं क्या करूं क्या करूं? मैं एक काम कर सकता हूं कि बी और सी की क्षमता कितनी है, बी और सी की जो क्षमता है चार, मैं यहां पर रख देता हूं बी और सी की कंबाइंड, तो ए प्लस चार बराबर छह, तो ए की क्षमता कितनी आ जाएगी, छह माइनस चार यानी कि दो।
तो ए की क्षमता कितनी आ गई? ए की क्षमता है दो यूनिट, तो काम कराना है साठ, ए की क्षमता है दो, तो साठ बटे दो एक काम को कर देगा तीस दिन में। मेरे भाई अगला सवाल तैयार है मेरा, बी कितने दिन में कर देगा? आप में से बयालीस सौ साढ़े इकतालीस सौ बच्चों में से है कोई ऐसा जो मुझे बता दे बी कितने दिन में कर देगा अकेला? बी अकेला कितने दिन में कर देगा? तीनों को तो बता दिया आपने, सवाल का आंसर तो दस है। इस सवाल का मैं नए नए सवाल आपके दिमाग में ला रहा हूं, ये नया सवाल है, ये नया सवाल है। मेरा नया सवाल आपसे है, बी अकेला कितने दिन में कर देगा? तो बी अकेले के लिए तो बी की क्षमता पता होना चाहिए भाई आपको। तो अगर मुझे ए और सी की क्षमता कंबाइंड पता है, ए और सी की तीन है, तो मैं ए और सी की तीन प्लस बी बराबर छह, तो बी की कितनी आ जाएगी? छह माइनस तीन यानी कि तीन। भाई बी की क्षमता मिल गई तीन, बी की क्षमता मिल गई तीन, टोटल काम है साठ, तो साठ बटे तीन यानी कि बी कर देगा बीस दिन में। मेरा अगला सवाल तैयार है और आप लोगों ने उसे बता भी दिया होगा। मैंने कहा सी अकेला कितने दिन में कर देगा, सी अकेला कितने दिन में कर देगा? तो आप कहेंगे कि सर अगर सी से कराना है तो सी की क्षमता पता होनी चाहिए। तो ए और बी की क्षमता कितनी है? पांच, तो पांच प्लस सी बराबर छह, तो सी की क्षमता कितनी आ गई? छह माइनस पांच यानी कि एक। सी की एफिशिएंसी आ गई एक। मैं पांच सवाल, चार सवाल करा दिए मैंने एक सवाल के अंदर, चार अलग अलग सवाल, ये एक सवाल नहीं है, ये चार सवाल हो गए आपके। मैंने कहा सी अकेला, तो भाई साठ यूनिट काम है और सी की क्षमता है एक, तो सी उसे साठ दिन में कर सकता है। तीनों का अलग अलग समय भी निकाल दिया और कंबाइंड तो दस है ही। चार सवाल हो गए, ये चार सवाल, ओके, चार सवाल, ऐसे अलग अलग सवाल भी ला सकता था, इसी में भी मैंने चार आपको करा दिए। ओके गुड, बहुत बढ़िया। अगले सवाल पर चलते हैं। ये सवाल का आंसर बताइए जल्दी से, इसका आंसर क्या होगा? स्पीड, मुझे स्पीड दिख नहीं रही है और आप लोगों के अंदर एनर्जी नहीं दिख रही है। मुझे एनर्जी दिखनी चाहिए। जो एनर्जी मेरी पहली क्लास में थी, क्लास को में क्या वही एनर्जी आज नहीं है? मेरी एनर्जी वही है, मेरी एनर्जी चेंज नहीं हुई है। आपकी एनर्जी क्यों चेंज हो रही है फिर? ऐसा क्यों? आपकी भी नहीं होनी चाहिए एनर्जी। तो जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा। उसने कहा एक्स वाई जेड मिलकर एक काम को दस दिन में पूरा कर सकते हैं, तीनों अगर मिल जाएं। एक्स अकेला चालीस दिन में, वाई अकेला तीस दिन में पूरा कर सकता है, तो जेड अकेला उस काम को कितने दिन में पूरा करेगा? बताओ जल्दी से भाई। अगर तीनों मिल जाए x plus Y plus Z, तो काम होगा दस दिन में। सवाल ने बोला है ऐसे, मैं अपनी तरफ से नहीं कर रहा हूं कुछ, सवाल ने कहा, उसने कहा एक्स अकेला चालीस दिन में, तो भाई एक्स अकेला चालीस दिन में, वाई अकेला कितने दिन में? वाई अकेला 30 दिन में। यस, बिल्कुल सही बात है सर। तो आपका काम क्या है? इन तीनों का एलसीएम लेना। जल्दी से मुझे बता दो, कोई भी सैनिक ऐसा बैठा है जो मुझे इन तीनों का एलसीएम बता सके? 120 यूनिट, बिल्कुल ठीक है। अरविंद का आंसर है 120 यूनिट है सर इनका एलसीएम। तो मैंने एलसीएम लिया और यही मेरा टोटल वर्क यानी कि कुल कार्य होगा। अब मेरा अगला काम और अगला मेरा सवाल कि इनकी एफिशिएंसी निकालो। तो आप कहेंगे सर 120 बटे 10, जीरो से जीरो खत्म, तीनों की क्षमता एक्स वाई जेड की क्षमता है 12। मैंने कहा एक्स की क्षमता बताओ, तो आप कहेंगे 120 बटे 40, एक्स की क्षमता है 3 यूनिट। मैंने कहा जब काम कर ही रहे हो तो भाई वाई की क्षमता भी बता दो, तो आप कहेंगे सर वाई की क्षमता है 4 यूनिट। अब आपने एक थोड़ा सा बुद्धि वाला काम करना है। कौन सा? आप जानते हैं तीनों की क्षमता कितनी है भाई, एक्स वाई जेड की जो क्षमता है वो 12 है, एक्स की क्षमता है 3 तो एक्स के सिर पे रख दो, वाई की क्षमता है 4, वाई के सिर पे रख दो, तो जेड के पास कितना हिस्सा बचेगा भाई? तीनों की 12 है, जेड की क्षमता कितनी बचेगी? जल्दी से बता दो, जल्दी से बता दो। अगर एक्स की क्षमता 3, वाई की 4, टोटल 12 है, तो क्या मेरे सैनिक भाई जेड की क्षमता 5 हो जाएगी? भाई एक्स की 3, वाई की 4, 7 हो गया, टोटल 12 है तीनों की मिलाकर, तो क्या जेड की 5 बचेगी कि नहीं? सर बिल्कुल बचेगी। उसने कहा जेड अकेला कितने दिन में कर देगा, तो जेड अकेला जब लगेगा तो जेड की क्षमता है 5, आपका आंसर आ जाएगा कितना? 24 दिन। कितना आ गया? 24 दिन। बिल्कुल सही जवाब है, बिल्कुल एग्जैक्ट जवाब आपका सभी का आ रहा है बहुत देर से। गुड। चलिए एक सवाल और कराता हूं, ये सवाल पे आइए, ये सवाल देखिए एक बार, जल्दी से बताएंगे सवाल का आंसर क्या होगा। सभी लोग दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए, दिमाग लगाइए। लता किसी काम का 1/3 भाग 4 दिन में, आशा उसी काम का 1/6 भाग 3 दिन में कर सकती है। यदि दोनों मिलकर काम करें तो 75% काम समाप्त होने में कितना समय लगेगा? थोड़ा सा लेवल बढ़ाया, थोड़ा सा। चलिए आप मुझे बताइए, पिछले जो जब जितने भी सवाल हम कर रहे हैं उसमें सब में दिया हुआ था कि ए पूरा काम इतने दिन में, बी पूरा काम इतने दिन में, तो मेरा काम क्या था, मैं उन समय को लिख के मैं टोटल काम निकाल रहा। लेकिन यहां पर उसने थोड़ा सा चेंज किया कि लता जो है वो 1/3 काम 4 दिन में कर रही है। मेरा सवाल आपसे है, लता पूरा काम कितने दिन में करेगी?
भाई मेरा सवाल आपसे है कि लता पूरा काम कितने दिन में करेगी? तो आप ऐसे करेंगे भाई लता, लता कर रही है एक बटे तीन काम, कितने दिन में? चार दिन में। तो लता पूरा काम कितने दिन में कर देगी? ये तीन उधर चला जाएगा, आप कहेंगे सर चार गुणा तीन, लता पूरा काम करेगी बारह दिन में। पहले तो हमारा काम है पूरा काम निकालने का, पूरा काम कितने दिन में करेगी लता? बारह दिन। ऐसे ही आशा का करो, आशा, आशा की अगर मैं बात करूं तो एक बटे छह काम कितने दिन में कर रही है आशा? तीन दिन में। तो भाई आशा पूरा काम कितने दिन में करेगी? इसे छह की गुणा कर दो तीन में, यानी कि आशा पूरा काम करेगी अट्ठारह दिन में। अब आपका वही प्रोसेस जो आप पिछले दस बारह सवालों से करते आए हो, पिछला वही प्रोसेस। भाई लता और आशा, लता पूरा काम बारह दिन में, आशा पूरा काम अट्ठारह दिन में। एलसीएम बता दो कितना है, एलसीएम बता दो कितना है जल्दी से। तो आप कहेंगे सर बारह और अट्ठारह का एलसीएम है छत्तीस, तो छत्तीस बटे अठारह कितना आएगा? दो। छत्तीस बटे बारह कितना आएगा? तीन। ये इनकी एफिशिएंसी आ गई, ये इनकी क्षमता आ गई, क्षमता एफिशिएंसी आ गई। सवाल ने कहा दोनों मिलकर अगर काम करें तो पिछहत्तर परसेंट काम करने में कितना समय लगेगा। अगर सवाल आपसे पूछता कि दोनों काम करें पूरा काम करने में कितना समय लगेगा, तो सवाल आसान था, सवाल अब भी आसान है। उसने कहा अगर दोनों मिलकर काम करें तो पिछहत्तर परसेंट काम। बच्चे काम तो टोटल मेरे पास छत्तीस है, छत्तीस का पिछहत्तर परसेंट निकाल लो कितना होगा, तो पच्चीस तीन पिछहत्तर, पच्चीस चौके सौ, चार से कटेगा चार नाम छत्तीस और नौ तिया सत्ताईस। मेरा जो पिछहत्तर परसेंट काम है ना, जो पिछहत्तर परसेंट काम है वो पिछहत्तर परसेंट काम कितना हुआ बच्चे? सत्ताईस यूनिट। मुझे केवल सत्ताईस यूनिट काम कराना है, केवल सत्ताईस यूनिट। और बच्चे सत्ताईस यूनिट काम करने के लिए दोनों मिलकर काम करेंगे तो तीन और दो पांच बटे कर देंगे, कितना होगा? पांच पूरे पच्चीस, हासिल का दो, पांच सही दो बटे सात दिन, पांच सही दो बटे सात दिन, सॉरी पांच सही दो बटे पांच दिन, पांच सही दो बटे पांच दिन। ऑप्शन नंबर ए आपका बिल्कुल सही जवाब होगा। पिछहत्तर परसेंट निकालना है बस टोटल का, तो टोटल का सेवेंटी फाइव परसेंट। बच्चे एक होमवर्क दे देता हूं, ये कल यहीं से इस क्लास की शुरुआत करेंगे। एक बार मुझे जल्दी से थम्स अप करके बता दो अगर आज की क्लास आपको समझ में आई हो तो।
जल्दी से थम्स अप करके बताएंगे मुझे और इसका आंसर कमेंट बॉक्स में देंगे। और बच्चे अगर क्लास अच्छी लगी हो ना तो एक लाइक जरूर करके जाना, मुझे मोटिवेशन मिलेगा कि हाँ जितनी भी मेहनत मैंने की है ना वो सारी की सारी बच्चों के पास जा चुकी है। ठीक है, तो बाकी कल मिलते हैं एक ऐसी एनर्जेटिक क्लास के साथ और बहुत अच्छे अच्छे सवालों के साथ। कल आपको एमडीएच वाला फॉर्मूला भी सिखाऊंगा, एमडीएच का चाट मसाला, बहुत मजे करेंगे उस सवाल के साथ और आप सेकंडों में आंसर निकालोगे। मिलते हैं, थैंक यू, बाय बाय, जय हिंद।